दोस्तों कोई कितना भी चालाक क्यों न हो, फ्रॉड करने वाला व्यक्ति फ्रॉड कर ही लेता है। दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं एक नया तरीका जो फ्रॉड करने के सामने में आया है क्यूआर कोड के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आप क्यूआर कोड से भी अब फ्रॉड होने लगा है, तो इनसे कैसे बचना है और क्यूआर कोड फ्रॉड होता कैसे है ये भी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। और एस बी आई ने खुद जारी करके कहा है क्यूआर कोड स्कैन ना करें और धोखाधड़ी से सुरक्षित रहें। जब आप क्यूआर कोड को स्कैन करते हैं तो आपको धनराशि नहीं मिलती है। जब तक आपका उद्देश्य किसी को भुगतान करना नहीं है तब तक किसी के द्वारा आप साझा किए गए क्यूआर कोड को स्कैन ना करें। जी हाँ दोस्तों, ये एस बी आई ने खुद ट्वीट करके कहा है दोस्तों। और एस बी आई ने एक वीडियो जारी किया है, चलिए मैं आपको उस वीडियो में दिखाता हूँ।
रमेश सेकंड सेलिंग साइट पर अपना डाइनिंग टेबल बेचना चाहता है। वो अपने डाइनिंग टेबल की कुछ तस्वीरें सेकंड सेलिंग साइट पर अपलोड करता है और सोलह हजार रुपए की कीमत का टैग लगाता है। दूसरे दिन अरविंद उनसे संपर्क करता है और उस डाइनिंग टेबल को खरीदने की इच्छा व्यक्त करता है, पर वो कुछ मोल-तोल करना चाहता है। हेलो रमेश जी, मैं अरविंद बोल रहा हूँ वकोला से। मुझे सेकंड सेलिंग साइट पे प्रदर्शित आपका डाइनिंग टेबल पसंद आया है, लेकिन इसकी कीमत मेरे बजट से थोड़ी बाहर है।
वैसे अरविंद जी, ये एक बहुत ही अच्छी तरह से मेंटेन किया गया डाइनिंग टेबल है। फिर भी आप इसकी क्या कीमत उम्मीद कर रहे हैं?
मैं इसके लिए चौदह हज़ार रुपये दे सकता हूँ।
अरविंद जी, ये तो बहुत ही कम होगा। चलिए पंद्रह हज़ार रुपये में इसे तय करते हैं। ये मेरा सबसे अच्छा प्रस्ताव है।
ठीक है रमेश जी, वेरिफिकेशन के लिए मैं एक छोटी रकम ट्रांसफ़र करता हूँ। मैंने दस रुपये आपके खाते में ट्रांसफ़र किए हैं, कृपया इसकी पुष्टि करें।
हाँ अरविंद जी, मेरी बैंक से सूचना आ गई है। मुझे दस रुपये प्राप्त हो गए हैं।
ठीक है, मैं बाकी के चौदह हज़ार नौ सौ नब्बे ट्रांसफ़र करता हूँ। बाकी रकम पाने के लिए कृपया आपके ऐप पर क्यूआर कोड को स्कैन करें और कलेक्ट रिक्वेस्ट को स्वीकार करें। रमेश एक सुलझे हुए और समझदार एस बी आई ग्राहक हैं। उन्हें बैंक से ऐसी धोखेबाजी के बारे में अक्सर चौकन्ना रहने के लिए संदेश आते रहते हैं। वे तुरंत सतर्क हो जाते हैं और उन्हें मालूम है कि क्यूआर कोड का उपयोग रकम अदा करने के लिए होता है, ना कि प्राप्त करने के लिए। वे तुरंत ही फोन काट देते हैं और कोई कलेक्ट रिक्वेस्ट को स्वीकार नहीं करते। इसलिए सतर्क रहें, इस बात को समझिए। कलेक्ट रिक्वेस्ट को स्वीकार करने से या क्यूआर कोड स्कैन करने से हमेशा आपके खाते से पैसे चले जाएंगे। तो पैसे प्राप्त करने के लिए ऐसा आप किसी भी संजोग में ना करें। अगर रमेश जी ने इस कलेक्ट रिक्वेस्ट को स्वीकार कर लिया होता या क्यूआर कोड स्कैन किया होता तो उनके बैंक अकाउंट में पैसे जमा होने की बजाय चले जाते।
सतर्क रहें, धोखेबाजों से सावधान रहें।
तो दोस्तों वीडियो में तो सारा इन्फॉर्मेशन आपको मिल ही गया होगा क्यूआर कोड से कैसे फ्रॉड होता है, कैसे बचना है। तो आप कभी भी भूल से भी पैसा को प्राप्त करने के लिए बैंक में ऐसा ना करें, क्यूआर कोड को स्कैन ना करें। हाँ, अगर किसी को पैसा पेमेंट करना है किसी भी व्यक्ति को जिसे आप जानते हैं, उसे आप क्यूआर कोड को स्कैन करके पैसा आप उसे भेज सकते हैं, लेकिन बैंक में लेने के लिए आप जो है क्यूआर कोड को स्कैन ना करें, नहीं तो आपका अकाउंट खाली हो सकता है। ये नया फ्रॉड है, बहुत तेज़ी से चल रहा है। तो मैं आपको ये अलर्ट जारी किया हूँ। तो ये अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो इस वीडियो को शेयर कीजिए और अगर इस चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बगल में जो बेल आइकन है उसे भी आप दबा दीजिए ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको पहुंचता रहेगा। तो दोस्तों मेरा एक न्यू चैनल है, उसको भी आप सपोर्ट कीजिए, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। धन्यवाद।